श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, आपसे हमारा अनुरोध है कि यदि अभी तक आपने हमारे चैनल की सदस्यता नहीं ली हो तो कृपया चैनल की सदस्यता लें और नीचे जो अंगूठे का निशान है, यदि आपको हमारी विषय वस्तु पसंद आती है तो वो जो नीचे अंगूठे का निशान है उसे दबाएँ और साथ में अपने एक या दो इष्ट मित्रों को प्रस्तुत विषय वस्तु अवश्य ही प्रेषित करें। इसके साथ ही यदि आप हमसे कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो जो नीचे कमेंट्स बॉक्स है उसमें अपना नाम हिंदी में और मोबाइल नंबर अवश्य लिखें। यदि कोई कुंडली से संबंधित आपका प्रश्न है तो आप अपना जन्म समय, जन्म का दिनांक और जन्म स्थान अवश्य ही लिखें। आज हम चर्चा करेंगे कि दिनांक 24 नवंबर 2024 दिन रविवार के दैनिक राशिफल के संबंध में। तो बंधुओं, आज मार्गशीर्ष मास मार्गशीर्ष मास यानी इसे बोलचाल की भाषा में अघन का महीना कहते हैं। तो इसके कृष्ण पक्ष यानी अंधेरे पाख की नौमी तिथि है और पूर्व फाल्गुनी नाम का नक्षत्र है। आज यदि जो भी बालक और बालिका जन्म लेते हैं तो उनका जन्म अक्षर मो, टा, टी और टू ये होगा, यानी उनके नाम का प्रारंभ मो, टा, टी और टू से होना चाहिए।
आज का जो पाया है, वो चांदी का है और मूल शुभ अंक आज का आठ है। दैनिक राशि फल के क्रम में सर्वप्रथम बात करेंगे हम मेष राशि की। तो मेष राशि वालों की आर्थिक स्थिति सुलझेगी, यानी अच्छी रहेगी और आज धार्मिक कार्य हो सकते हैं, जो इनके रुके हुए कार्य है, वे भी बनने की संभावना है। शुभ रंग है लाल और सफ़ेद। इसी प्रकार से आगे के क्रम में हम चर्चा करेंगे वृष राशि वालों की। तो वृष राशि वालों की आज समाज में प्रतिष्ठा अच्छी रहेगी, धार्मिक कार्य होने की संभावना है और धन का आगमन भी हो सकता है। इनके लिए आज का शुभ रंग है भूरा, पीला, लाल और हरा। आगे के क्रम में नंबर आता है मिथुन राशि वालों का। तो मिथुन राशि वालों को यात्रा के योग हो सकते हैं। सफ़ेद और सुंदर वस्तुओं के प्रति इनका आकर्षण बढ़ सकता है और इनसे लाभ भी हो सकता है। धन आगमन के योग हैं, इनके लिए शुभ रंग है हरा और लाल। मिथुन मिथुन राशि के पश्चात फिर क्रम आता है कर्क राशि वालों का। तो कर्क राशि वालों को चाहिए कि आज बेकार की झंझटों से दूर रहें। परिवार में इनका मतभेद हो सकता है और आँखों में कष्ट हो सकता है। जो अनुचित कार्य हैं, इनसे इन्हें बचना चाहिए। के लिए शुभ रंग है आज का लाल और सफ़ेद। ऐसे ही जो सिंह राशि वाले हैं तो इनके कान और पैर में तकलीफ़ हो सकती है। सिंह राशि वालों के लिए शुभ रंग है लाल, सफ़ेद और पीला। सिंह राशि के पश्चात क्रम आता है कन्या राशि का। तो कन्या राशि वालों को आज अपनी वाणी के ऊपर कंट्रोल रखना चाहिए और अपने धन खर्च संबंधी मामलों में बड़े सोच विचार के धन खर्च करना चाहिए और अपनी जो अपने धन की सुरक्षा का प्रयत्न करना चाहिए, क्योंकि आज अनावश्यक रूप से धन खर्च होने की संभावना है। इनके लिए शुभ रंग है हरा और लाल। अब कन्या राशि के पश्चात में क्रम है तुला राशि का। तो तुला राशि वालों की आज सामाजिक प्रतिष्ठा अच्छी रहेगी और इनके लिए शुभ रंग है भूरा, हरा और लाल। तुला राशि के बाद में वृश्चिक राशि वालों को मानसिक प्रसन्नता रहेगी और धन आगमन का योग भी है। इनके लिए शुभ रंग है लाल, सफ़ेद और पीला। वृश्चिक राशि के पश्चात क्रम आता है धनु राशि वालों का। तो धनु राशि वालों को वाहन और परिवार का सुख प्राप्त हो सकता है, धन आगमन का योग बन सकता है। इनके लिए शुभ रंग है पीला, लाल और सफ़ेद। धन राशि के बाद में क्रम है मकर राशि का। तो मकर राशि वाले जो हैं, आज इनके लिए अपने अधिकारी और कर्मचारियों से विशेष सहयोग प्राप्त होगा और मान तथा सम्मान भी बढ़ेगा। इनके लिए शुभ रंग है काला, हरा और पीला। इसी प्रकार से कुंभ राशि वालों को चाहिए कि वे विवादों से बचें और मिलकर कार्य करने का प्रयास करें। इनके लिए शुभ रंग है काला, हरा और पीला। मीन राशि वालों को चाहिए कि इन्हें भी विवादों से बचना चाहिए, अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। इनके लिए शुभ रंग है पीला, लाल और सफ़ेद। जैसे कि हमने बताया कि भारत एक बड़ा ही विशाल देश है। यह जो राशिफल बताया है, यह संपूर्ण भारतीय जनसंख्या को दृष्टिगत रखते हुए बताया है और यह एक संकेत मात्र है। यदि दर्शक ऐसा ना समझें कि यह एक किसी विशेष व्यक्ति के ही बारे में है, या बारह राशि के जो हमारे दर्शक हैं उनके लिए मात्र एक केवल संकेत है। बंधुओं, प्रस्तुत विषय वस्तु आपको कैसी लगी? यदि अच्छी लगी हो तो नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिखें। आज के लिए इतना ही। शेष अगले भाग में नए विषय के साथ में आपकी सेवा में उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।